लीजिए सुनिए अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के लिखे उपन्यास, अधखिला फूल की नवमी पंखुड़ी, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। कहा जाता है, दिन फल अपने हाथ नहीं, कर्म का लिखा हुआ अमिट है। हम अपने बस भर कोई बात उठा नहीं रखते, पर होता वही है जो होना होता है। जतन, उपाय, ब्योंत सब ठीक हैं, पर उस खिलाड़ी के आगे किसी की नहीं चलती। चुटकी बजाते ही वो सब कुछ करता है और पलक मारते ही सबको बिगाड़ कर रख देता है। हम मिट्टी के पुतले क्या हैं जो उसकी बातों में हाथ डाले? ये सच है, यहाँ कौन जीभ हिला सकता है? पर हम ये कहेंगे, ये बातें उन्हीं के लिए हैं जो सचमुच जी से ऐसा मानते हैं। उन लोगों के लिए नहीं है जिनके भीतर कुछ और बाहर कुछ और। जहाँ बस चलता है, कोई काम बन जाता है, वहाँ तो सब करतूत उनकी है। और जहाँ बस नहीं चलता, काम बिगड़ने लगता है, वहाँ सब होनहार करती है। ये दुरंगी बातें ठीक नहीं, पक्का एक ही रंग होता है। एक ही समय में दो नाव पर चढ़ने में बहुत डर रहता है, पार एक ही नाव करती है। जिसको धरती पर रहकर बहुत सा काम करना है, घरबारी बनना है, उसको जतन ब्योंत उपाय का सहारा न छोड़ना चाहिए। उस खिलाड़ी को सब करने योग्य कामों में अपना सहाय समझकर जो जतन ब्योंत और उपाय करता है, वही जग में कुछ कर पाता है। जो ऐसा नहीं कर सकता, वो पास की पूंजी भी गंवा देता है। हमारे हरमोहन पांडे इसी ढंग के लोग हैं। होनहार के भरोसे बाप का कमाया लाखों रुपया उड़ा चुके हैं। बीसों गाँव पास थे, पर एक एक करके सब बिक चुके हैं। अब तक रहने का घर बचा था, आज उससे भी हाथ धोना चाहते हैं। बाहर बोली हो रही है, पर करम ठोक कर आप भीतर पलंग पर पड़े हैं। उनकी ये गत देखकर उनकी सीधी सच्ची घरनी उनके पास आई, प्यार के साथ पास बैठ गई। दोनों में इस भांत बातचीत होने लगी। घरनी, घर बिक रहा है, बाहर बोली हो रही है, क्या आप उनको सुनते हैं? हरमोहन, सुनता हूँ, जो भाग में लिखा है होगा। घरनी, मैं ये नहीं कहती, मैं ये कहती हूँ थोड़ी ही बेर में ये घर छोड़ना होगा। उस घड़ी हम लोग क्या करेंगे, कहाँ रहेंगे? हरमोहन, हमारे घर के पास जो हमारा खंडहर है उसमें चलकर रहेंगे। भाग्य में तो खंडहर लिखा है, घर रहने को कहाँ मिलेगा? घरनी, खंडहर में कैसे दिन बीतेगा? मेरा मुँह आज तक किसी पराये ने नहीं देखा, खंडहर में लाज क्यों कर रहेगी? हरमोहन, भगवान जिसकी लाज नहीं रखना चाहते उसकी लाज कौन रखे? घरनी, अच्छा मैं कुछ कहूँ आप मानेंगे? हरमोहन, कहो क्या कहती हो?
घरनी, बंसनगर में मेरी बहन रहती है, ये आप जानते हैं। जैसी भलमनसाहत उसमें है, वैसे ही देवता हमारे बहनोई भी हैं। ये बात भी आपसे छिपी नहीं है। इनके पास दो घर हैं, एक में वो आप रहते हैं, एक यों ही पड़ा है। मेरी बहन ने हम लोगों का दुख सुना है। कुछ दिन हुए उसने कहला भेजा था, जो घर भी बिक जाए तो यहाँ आकर रहें। हम लोगों का अब यहाँ क्या रखा है, जो आप चाहें तो वहाँ चल सकते हैं, यहाँ से वहाँ अच्छा ही बीतेगा। हरमोहन, तुमने अच्छा कहा, चलो वहीं चले, हमारा सोलह सौ रुपया अभी तो उनके यहाँ है। घरनी, रुपए की बात जाने दीजिए, दुख में उन लोगों ने हम लोगों को बहुत संभाला है, सोलह सौ का चौबीस सौ दे चुके हैं। हरमोहन, अच्छा जाने दो, हम रुपए की बात नहीं चलाते हैं। इस बातचीत के दूसरे दिन अपनी घरनी एक लड़के और एक लड़की के साथ हरमोहन ने अपने जन्म के गांव देवनगर को छोड़ा। चौबीस घंटे चलकर बंसनगर पहुंचे और वहीं रहने लगे। यहाँ कहने सुनने को वो कुछ काम भी करने लगे और इसी से उनका दिन बीतने लगा। पर इन लोगों का सब भार उन्हीं लोगों पर था जिनके बुलाने से ये लोग वहां गए थे। उन लोगों ने इनके लड़के के पढ़ने लिखने की ओर भी पूरा ध्यान रखा। धीरे धीरे तीन बरस बीत गए। चौथे बरस इन लोगों ने एक ऐसी बात सुनी जिससे इन लोगों का रहा सहा कलेजा और टूट गया। इन लोगों ने सुना इनका एक ही जमाई घर बार छोड़कर किसी साधु के साथ कहीं चला गया। बहुत कुछ ढूंढा गया पर कहीं कुछ खोज न मिली। हरमोहन पांडे सीधे और सच्चे थे। अपने कामकाजियों और टहलुओं पर बहुत भरोसा रखते थे। आंख में शील इतनी थी जो आजकल नहीं देखा जाता। जिसने आकर आंसू बहाकर कुछ मांगा उसी ने कुछ पाया। बिना कुछ लिखाए पढ़ाए सैकड़ों दे देते। जो कोई कुछ कहता कहते जब उसको होगा दे ही जावेगा। ब्राह्मण का रुपया थोड़े ही मार लेगा। जो यहीं तक होता बहुत बिगाड़ न होता। हरमोहन में बड़ा भारी अवगुण आलस था। आलस होने के कारण वो सब कामों में टाल टूल बहुत करते। कामकाजियों ने लाकर जो लेखा सामने रखा उसी को सच माना। कभी ये ना कहा इतने छोटे काम में इतना रुपया कैसे लगाया। किसी ने कभी कुछ कहा तो होनहार की दुहाई देकर भाग्य पर सब बातों का होना बतलाकर उससे पीछे छुड़ाया। ऐसे लोगों का बेड़ा पार कब तक हो सकता है? इन बातों का बुरा फल हुआ। वो थोड़े ही दिनों में लुट गए। लोगों ने उनको सीधा पाकर अपना घर भर लिया और इधर कान पर जूं तक न रह गई। धीरे धीरे गांव घर सब छोड़ना पड़ा। इन बातों को छोड़ हरमोहन में जितनी बातें थीं बड़े काम की थीं। वो झूठ कभी नहीं कहते, छोटे बड़े सबसे प्यार से मिलते, पंखड़ियों से दूर भागते और दीन दुखियों के तो माँ बाप थे।
ऐसे लोगों के लिए भी विपत है, विपत किसी को नहीं छोड़ती। जब आती है भले ही आती है। बापुरे हरमोहन का सब तो गया ही था, आज उसको अपने जमाई के लिए भी रोना पड़ा। जीना तो भारी हो ही रहा था, उस पर और रंग चढ़ गया। हरमोहन की स्त्री रुपया पैसा गहने कपड़े को कुछ नहीं समझती थी। वो हरमोहन का मुंह देखकर सब भूल जाती थी। इसी से हरमोहन को विपत में भी बहुत कुछ सहारा रहता था। पर आज जो चोट हरमोहन को लगी है वो चोट दूनी होकर उसकी स्त्री को लगी। इससे वो जहां पड़ी है वहीं बिलख रही है। हरमोहन की सुधा कौन ले? हरमोहन बहुत घबराए। कब किसके जी में कैसा उलटफेर होता है इसको कोई क्या जान सकता है। आज भी हरमोहन को भाग्य और होनहार से काम लेना चाहिए था, पर बन नहीं पड़ा। वो घबराए हुए घर के बाहर निकले और सीधे एक ओर चल खड़े हुए। गांव के बाहर एक ने पूछा, कहाँ जाते हो? कहा, कहीं जाता नहीं। गांव के पूरब ओर एक बन था, उसी को दिखलाकर कहा, इसी बन तक जाता हूं। धीरे धीरे बात उनकी स्त्री के कानों तक पहुंची और वो घबराई। लोग दौड़ाए, पर हरमोहन किसी को न मिले। एक एक करके दिन बीतने लगे, महीने हुए, दो बरस बीत गए, पर हरमोहन फिर न लौटे। लोगों ने उनको मरा ही समझा, क्योंकि न वो कहीं जा सकते थे और न कुछ कर सकते थे। स्त्री का दिन अपने एक लड़के और एक लड़की के साथ बड़े दुख से बीतने लगा। ये स्त्री और हरमोहन कौन है, ये तो आप लोग समझ ही गए होंगे, पर जो न समझे हों तो मैं बतलाता हूं। स्त्री पार्वती है, लड़की देवहूति है, लड़का देव किशोर है और इन दोनों का बाप हरमोहन है। हरमोहन को लोगों ने मरा समझा, हम क्या समझें? जब पता नहीं लगा तो हम और क्या समझेंगे। गांव वालों का साथ हम भी देते हैं। अभी आप सुन रहे थे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध के लिखे उपन्यास अधखिला फूल की नवमी पंखुड़ी, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में।